हेलो दोस्तों, बारिश का मौसम है, कुछ ना कुछ तो खाने का मन करता ही है, कभी मीठा कभी तीखा चटपटा। तो आज हम आपके लिए बिस्किट की रेसिपी लेके आए वो कुरकुरी एकदम खस्ती आटे से एकदम डब्बा भर के बनाइए और महीनों तक खाइए। तो नमस्ते दोस्तों, Rupa ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी बनाने के लिए हमें चाहिए होगा देसी घी। अगर आप बिस्कुट को बहुत ही हेल्दी बनाना चाहते हैं तो देसी घी में बनाइएगा या बटर में बनाइएगा। अगर दोनों आपके पास ना हो फ्रेंड्स तो आप इसे रिफाइंड में भी बना सकते हैं। ऐसे थोड़ा सा इसे बॉल में हमने गरम कर लिया है, दो चम्मच बड़ा घी लिया हमने और इसे गर्म करके रख देना है। गर्म रहने से जो हमारी बिस्किट है ना बहुत ही खस्ता बनेगी। इसे आप साइड में रख देते हैं। अब ले लेना है मिक्सी का जार। मिक्सी के जार को अच्छे से धो लीजिएगा, साफ़ कर लीजिएगा, पानी बिल्कुल नहीं रहने दीजिएगा। और एक छोटी कप से हमने लिया है चीनी। चीनी आप उतना लीजिएगा जितना आपको मिठास पसंद हो। बिस्किट में ऐसे भी मीठा थोड़ा कम हो तो बिस्किट है जो ज़्यादा टेस्टी लगती है। और फ्लेवर के लिए इसमें ऐड करना है इलायची। अगर आपको इसका फ्लेवर पसंद हो तो ही ऐड कीजिएगा, नहीं तो इसे वरना आप हटा दीजिएगा। इसके हमने बीज इस्तेमाल किए, छिलके रख लिए हैं। और फ्लेवर के लिए हम डाल रहे हैं सौंफ। आप चाहें तो जीरा भी डाल सकते हो, जो आपको पसंद हो। और हम खस्ता बनाने के लिए और हेल्दी बनाने के लिए ले रहे हैं मखाना। एक छोटी कटोरी से हमने एक कटोरी मखाना लिया और इसे पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है। अगर आपके पास अगर मखाना नहीं हो तो उसके जगह पे भी मैं आपको बताऊंगी कि क्या डालना है। अब इसे पाउडर बना के तैयार कर लेना। ये देखिए हमने मिक्सी को डायरेक्ट खोल दिया था, इसे पाउडर थे जो उड़ रहे थे, तो थोड़ा देर बाद ही खोलिएगा क्योंकि बहुत ही अच्छे से ये फाइन हमने बनाया है। मिक्सी के जार को रोकते रोकते तो बहुत अच्छे से ये बारीक हो जाता है। अगर मोटर है तो छान लीजिएगा। एक मिक्सी बॉल ले लीजिए और इसमें डाल लीजिए गरम किया हुआ घी, या फिर रिफाइन में बना रहे हैं तो रिफाइन, लेकिन गरम ही लीजिएगा। और इसी के साथ डालना है जो हमने बारीक पीस के रखा है ना मखाना और चीनी का पाउडर, इसी चीनी को इसमें डालकर अच्छे से हमें एकदम स्मूथ क्रीमी जैसा एक पेस्ट बना के तैयार करना है। तो सारे को अच्छे से डाल दीजिए। इससे क्या होगा ना कि बहुत ही अच्छे से जो क्रीमी बनेगी और जो घी हमारी है सारे मिश्रण अच्छे से इसमें फूल जाएगी। तो इस प्रोसेस को ना आप चार से पाँच मिनट अच्छे से हाथों द्वारा कीजिएगा। या ब्लेंडर हो तो उसकी मदद से भी आप कर सकते हो, लेकिन मैं इसे चम्मच से ही अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी आज आपको कैसी लग रही है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ फैमिली और फ्रेंड में इसे ज़रूर शेयर करें ताकि उन लोग भी बनाएं। बारिश का मौसम है और घर में रहते हैं तो कुछ ना कुछ बड़े या छोटों को खाने का मन करता ही करता है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ इसे आप ज़रूर शेयर कीजिएगा। और हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा अच्छे अच्छे रेसिपी के लिए। तो देखिए हमने कितने अच्छे से इसे फेंट कर तैयार कर लिया। आप देख सकते हैं कितना एक क्रीमी और स्मूथ बन गया है। आप चाहें तो इस लिक्विड का पराठा भी बना सकते हैं भरकर। हमने गेहूं का आटा ले लिया एक बड़ा कटोरी से।
इसे हम थोड़ा थोड़ा आटे को छानेंगे, छन्नी में लेकर एक बार नहीं छानना है। और थोड़ा थोड़ा हम डालेंगे छान छान कर और चम्मच की मदद से हमें मिला लेना है। इससे होगा क्या, जो हमारा मोयन है एकदम बहुत ही अच्छे से आटा में एकदम लगेगा, जिससे हमारी बिस्किट है एकदम खस्ता बनेगी। थोड़ी सी प्रोसेस है, बड़ी है, आप वीडियो को गौर से देखिएगा और पूरा देखिएगा तो आपको बहुत ही जल्दी समझ में आएगा। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही बेसिक चीज़ों से बन जाता है दोस्त, बस थोड़ा सा इसे आप केयर कीजिएगा। और देखिए सारे को हमने मिश्रण को मिलाकर हथेलियों की मदद से इसे मसलना है। जिस तरह से हम लोग कचौड़ी वगैरह के लिए आटा में मोयन लगाते हैं ना, बस उसी तरह से लगाइएगा। जितना आप अच्छे से मोयन को आटे में मिक्स करेंगे उतना ही ये खस्ता और टेस्टी बिस्किट है जो हमारा बनके तैयार होगा। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो दो से तीन मिनट हमने अच्छे से हथेलियों के बीच को आटे को देखिए हमने इसे मसल लिया है और इसे हम लोई बनाते हैं ना, तो देखिए कितना अच्छा ये लड्डू की तरह बन जाता है। इसका मतलब हमारा जो आटे में मोयन है एकदम परफेक्ट बन चुका है। आप देख सकते हैं कितना ये सॉफ्ट है और एकदम लड्डू की तरह बारीक हो जाता है। अब हम थोड़ा सा इसमें गुनगुना पानी ले लेते हैं। गुनगुना पानी से ही आज का हम डो है जो तैयार करेंगे। इससे होगा क्या कि जो बिस्किट हम बनाएंगे तो जितना हमें पानी इसमें डालेंगे वो पानी को हमें सुखाना है, तो ही तो हमारी बिस्किट है जो खस्ता बनेगी। इसलिए पानी का कम से कम इस्तेमाल करने वाले हैं। तो थोड़ा सा पानी में ही इसे हम टाइट एकदम डो बना के तैयार करेंगे। इतना टाइट लगाएंगे, आप देख सकते हैं कि हम आटे को इस तरह मसलते हैं तो अंदर एकदम लेयर निकलती है। इस तरह से हमारा आटा है एकदम टाइट लग के तैयार हो गया है। देखिए थोड़ा सा हमने पानी का इस्तेमाल किया था। अब चलिए इसे हम एक लोई बना लेते हैं। आप चाहें तो छोटे-छोटे लोई भी इसे बना सकते हैं, बट ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। मैं पूरे आटे को एक बार ही लोई बना लेती हूँ। इस तरह से थोड़ा सा हाथों की मदद से मसल देंगे ना तो बहुत ही अच्छी लेयर बन जाती है, क्रिस्पीनेस बन जाएगी अंदर से। जब ये बिस्किट बनेगी ना तो एकदम खस्ती बनेगी। तो इस तरह से चपटा कर लीजिए और बेलन की मदद से हाथों से दबाते हुए बेल लीजिए। थोड़ा सा आटा हमने लगाया है जो टाइट है, तो थोड़ी सी आपको प्रेस करके इसे बेलन चला लेना है। देखिए हमारी रोट बेली है, रोटी की तरह बेली, किनारे इसके जो गोल नहीं होंगे, फटे हुए ही रहेंगे, क्योंकि आटा का जो हमारा डो है वो टाइट है। हमें दो कटर ले लिया, आप देख सकते हैं एक हमारा कुकिंग कटर है, एक है जो हमारे डब्बे का ढक्कन है। आप चाहें तो दोनों में से किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और जिस भी तरह का बिस्किट आपको पसंद है उस तरह का आप बिस्किट काट कर तैयार कर लीजिए। कोई ज़रूरी नहीं है फ्रेंड कि जैसा मैं बना रही हूँ वैसा ही आपको डिज़ाइन का शेप देना है। आपको जैसी भी इच्छा हो, जैसा भी आपको डिज़ाइन पसंद हो, आप वैसा बना लीजिए। अब इसी तरह से हमने सारे डिज़ाइन बना के तैयार कर लिए। आप देख सकते हैं कितने छोटे छोटे हैं, क्यूट्स हैं।
मैं इसमें आप डिज़ाइन भी आपको बना के दिखा देती हूँ। जिस तरह के डिज़ाइन बनाइएगा बेक होने के बाद वो निखर जाएगा। आपको जैसा पसंद है, जैसा आपको डिज़ाइन आता हो, मैंने देखिए इस तरह से बना लिए हैं। और किसी भी चीज़ अब मशीन की ज़रूरत नहीं है, आप इस तरह से हमने कटर से बना लिया और चम्मच के पीछे वाले भाग से आप देख सकते हैं कितना आसान है इसे बनाना, क्योंकि ये आटे का आटा हमारा जो सॉफ्ट है तो आप किसी तरह का डिज़ाइन दीजिएगा वो बड़े ही आसानी से इसमें हो जाता है। तो फटाफट से बिस्किट में इसी तरह से हमने निशान लगा लिए हैं। बिस्किट के ऊपर ना कुछ ना कुछ डिज़ाइन बनाइएगा ही बनाइएगा, प्लेन बिल्कुल भी मत रखिएगा, ऐसे देखने में उतना अच्छा नहीं लगता है। डिज़ाइन बनाने से काफ़ी ज़्यादा ये खूबसूरत हो जाता है और मार्केट का लुक इसमें आ जाता है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम ले लेते हैं तवा, क्योंकि आज की जो बिस्किट की हम रेसिपी बनाएँगे वो तवे पर ही बनाएँगे, क्योंकि जो बर्तन में हम लोग बनाते हैं ना वो काली हो जाती है थोड़ा बहुत ही, तो हम इसलिए आज हम तवे पर ही बना रहे हैं। तो तवा को हमने सिल्वर फॉल से इसे कवर कर लिया, आप देख सकते हैं अच्छे से ये कवर हो गया, ताकि तवा है जो काले ना हो। और ऊपर से हम रखते हैं सारे बिस्किट। इसी तरह से थोड़ा सा स्पेस कर दीजिएगा, बिल्कुल सटा के नहीं रखना है। अब चलिए लेके चलते हैं इसे गैस की तरफ। और देखिए हमने गैस पर रखा पुरानी कढ़ाई, ये लोहे की कढ़ाई है। लोहे की कढ़ाई इसलिए हमने रखा है कि बहुत जल्दी ये हीट हो जाती है। जैसे हमने बहुत ही अच्छे से हीट कर लिया है, आप देख सकते हैं। इसमें छींटा मारेंगे पानी को तो फट से एकदम पानी है जो हमारी गायब हो जाती है। अब इसी गरम गरम कढ़ाई में हम रख रहे हैं तवा, क्योंकि ये जो हमारी कढ़ाई है वो भी हीट हो जाए और हमारी तवा है वो भी हीट हो जाए। उसके बाद जो हमारी बिस्किट बेक होगी ना, एकदम मस्त, एकदम कुरकुरी और क्रिस्पी बनेगी। ऐसे डबल गर्माहट मिलेगी और ऊपर से भी इसे हमें कवर कर देना है सिल्वर फॉल लेकर। अब इसे हम 40 से 45 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। उसके बाद इसे हम चेक करेंगे। गैस का फ्लेम हमने एकदम लो पे कर दिया था, अगर मीडियम पे रहे तो 20 से 25 मिनट बाद आप इसे निकाल कर चेक कर सकते हो। और देखिए हमारा बिस्किट बनके तैयार हो गया फ्रेंड, और ये कितना अच्छे से ये बेक हो गया, आप देख सकते हैं इसका कलर और लुक आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। और इसमें बनने में ना थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि बिस्किट है तो इसके जितने एक्स्ट्रा पानी हमने डाले थे गुथने में, सारे पानी को हमें सुखाना होता है, तो धीरे धीरे हमने गैस का फ्लेम मीडियम करके सुखाया है। आप देख सकते हैं हमारे बिस्किट एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो गई है। तोड़ने से ही आपको ये पता चलेगा कि ये कितनी ये खस्ता बनी है और खाने में बेहद ये टेस्टी है। तो आप इस रेसिपी को बनाइए और ट्राई कीजिए, घर के चीज़ों से बन जाती है और बहुत ही हेल्दी है। और इसे ठंडा होने के बाद डब्बे में भर के रखें, जैसे से ठंडा होगी और भी ये खस्ता होती जाएगी। तो आप इसे बनाकर महीनों दिन तक स्टोर कर सकते हैं। तो हमारे घर में बच्चे होते हैं और रोज़ ही रोज़ न बिस्किट हमें ख़रीदना ही पड़ता है, तो आप इस तरह से बनाकर आप स्टोर कर ले सस्ते में भर डब्बा, और इसे आपको जब मन करे जब इसे आप इंजॉय करें। तो फ्रेंड्स मेरी रेसिपी आपको कैसे लग रही है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अच्छी लग रही हो फ्रेंड तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें, और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड्स अब मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक रेसिपी को एंजॉय कीजिए। Bye friends.